सुरामेरयमज्जपम्मदट्ठाना वेरमणि सिक्खापदं समादियामि। सुरामेरयमज्जपम्मदट्ठाना वेरमणि।
ये वीडियो उनके लिए है जो ये जानना चाहते हैं कि कोरोना में ऑक्सीजन की कमी से क्या होता है, ऑक्सीजन और कोरोना का संबंध क्या है। दरअसल अगर कोई ऑक्सीजन की कमी से मरता है तो कैसे मरता है। अगर ये जानकारी आप सभी को हो जाती है तो संभवतः बहुत सारे लोगों का जीवन बच सकता है। दरअसल हमारा जो शरीर बना हुआ है उसमें लाखों करोड़ों छोटे-छोटे इंजन लगे हुए हैं। ठीक ऐसे इंजन जैसे कार में होते हैं या स्कूटर में होते हैं। एक तरफ से उसमें फ्यूल जाता है यानी ईंधन जाता है, एक तरफ से उसमें ऑक्सीजन जाती है, वहाँ वो ईंधन जलता है, पेट्रोल जलता है, डीजल जलता है, और दूसरी तरफ से वो कार्बन डाई कार्बन डाइऑक्साइड और धुआँ निकल जाता है। ठीक ऐसे ही हमारे शरीर में लाखों करोड़ों छोटे-छोटे इंजन हैं जिनको सेल्स बोलते हैं, कोशिका बोलते हैं। हर एक कोशिका एक इंजन होती है। उसमें हमारे शरीर के जो खून है उस खून से जो हम खाना खाते हैं उससे ग्लूकोज बनता है। ग्लूकोज उस सेल में जाता है खून से, और जो हम हवा लेते हैं, ऑक्सीजन लेते हैं फेफड़ों से, वो लंग्स से, फेफड़ों से ऑक्सीजन जाती है हर एक सेल में खून से, और वहाँ जाके वो रिएक्ट करते हैं, एनर्जी बनती है, और जो बदले में बनता है वो बनता है कार्बन डाइऑक्साइड, उसको खून वापस ले आता है। तो जब हम सांस छोड़ते हैं तो उसमें कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है, यानी ऑक्सीजन लेते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है। तो समझें कोरोना कर क्या रहा है। दरअसल ये जो नया कोरोना है 2021 में जो डबल वेरिएंट वाला आया है और पुराना वाला भी जो कोरोना है, ये जो लंग्स हैं और लंग्स के अलावा जितने वाइटल हमारे ऑर्गन्स होते हैं, यानी बड़े-बड़े जो अंग होते हैं शरीर के, शरीर के अंदर मांसपेशियों को छोड़ के, हड्डियों को छोड़ के, खाल को छोड़ के, लीवर है या हमारे लंग्स फेफड़े हैं या हमारी किडनी है, गुर्दे हैं, ये अंदर वाले सभी अंगों को पकड़ता है, कमज़ोर करता है। इसमें हमारे फेफड़े भी आते हैं। जब ये फेफड़ों को पकड़ता है, कमज़ोर करता है, तो उसमें अपना घर बनाता है। घर बनाने के बाद में उसको डैमेज कर देता है, यानी कि उसको नुकसान पहुंचाता है, उसको क्षति पहुंचाता है। उस क्षति से होता क्या है कि फेफड़े की काम करने की जो क्षमता है वो घट जाती है। यानी पहले अगर हमारा फेफड़ा एक लीटर ऑक्सीजन हमें देता है खींचकर हवा से, तो अब वो एक लीटर से कम देगा। अगर एक लीटर की बजाय वो आधा लीटर देता है तो हम कहते हैं कि हमारे फेफड़े 50% डैमेज हो गए, खराब हो गए, काम नहीं कर रहे, यानी शरीर को अब आधी ही ऑक्सीजन मिल पा रही है। इसका जो चेक है वो एच आर सी टी का जो एक सिस्टम है, एमआरआई के जैसा है, मैग्नेटिक रेजोनेंस वाला, वहाँ से पता चल जाता है कि कितने हमारे लंग्स डैमेज हुए, कितने परसेंट अभी ठीक हैं। जब मुझे कोरोना हुआ था तो मेरे जो लंग्स थे वो लगभग 50 परसेंट ख़राब हो गए थे और 50 परसेंट ऑक्सीजन मुझे नहीं मिल रही थी। मगर चूँकि मैं साइकिल चलाता था, एक्सरसाइज बहुत करता था, तो मेरे जो लंग्स थे वो मजबूत थे, उनमें जो रिजर्व्स थे यानी और जो सेल्स थी वो बढ़ गई थी और वो अच्छी तरह से पंप करते थे, इसलिए मेरी ऑक्सीजन 95 से कम नहीं गई। 95, 96, 97, 98, 99 या 100, ये वो नंबर होता है जहां हम एक परसेंटेज मानते हैं कि ये अगर 95 से ऊपर हमारी आती है ऑक्सीमीटर में, यानी ऑक्सीजन का मीटर है जो ऑक्सीजन को नापता है, तो फिर हमारा काम ठीक चल रहा है। अगर 95 से नीचे आ रही है तो इसका मतलब शरीर को पूरी ऑक्सीजन नहीं मिल रही है। बस यही वो बात है जो आपको कोरोना में चेक करनी है, क्योंकि आपका जो शरीर है, जब आप काम करते हैं, भागते हैं, दौड़ते हैं, तो उसको ज़्यादा ऑक्सीजन चाहिए। जब आप ज़्यादा सोचते हैं तो आपके ब्रेन को ज़्यादा ऑक्सीजन चाहिए। मगर अगर ऑक्सीजन की सप्लाई कम हो जाए और ऑक्सीजन हमारे जो लंग्स हैं वो डैमेज हो जाएं, वो काम करना आधा कर दें, तो आप खर्च तो कर रहे हैं पूरी ऑक्सीजन और आ रही है आधी ऑक्सीजन, तो oxygen की डेफिशिएंसी यानी ऑक्सीजन की कमी हो जाती है। ये ठीक ऐसे है कि जैसे आप दो रोटी खा रहे हैं और काम कर रहे हैं चार रोटी का, तो शरीर में दो रोटी कहाँ से आएंगी? अगर आप काम कर रहे हैं चार लीटर ऑक्सीजन का और ऑक्सीजन आ रही है सिर्फ दो लीटर, तो दो लीटर ऑक्सीजन कहाँ से आएगी? तो आपकी जो सेल्स हैं, आपके इंजन हैं, आपके सारी सेल्स में, इंजन में धीरे धीरे ऑक्सीजन कम हो जाएगी। और जब वो ऑक्सीजन कम हो जाती है तो एक समय ऐसा आता है कि जब शरीर काम करना बंद कर देता है, मगर ये पता नहीं चल पाता। अगर किसी के पास ऑक्सीमीटर है तो वो चेक कर लेगा कि उसकी ऑक्सीजन कितनी है। कोई अगर नौजवान है या कोई अगर ठीक शरीर का है तो वो काम करता रहेगा, उसको पता नहीं चलता कि उसकी ऑक्सीजन कम हो रही है या ज़्यादा हो रही है। बस यही सारा खेल है कि अगर आपको पता हो कि ऑक्सीजन कम हो रही है तो आप काम धाम बंद करके आराम करें, आप बिल्कुल साइलेंट हो जाएं, आप अपना ब्रेन यानी दिमाग पूरा बंद करके, सोचना बंद करके हल्के फुल्के गाने सुनें और डॉक्टर की सलाह से रहें। ज़रूरत पड़ेगी तो डॉक्टर आपको एक्स्ट्रा ऑक्सीजन भी देंगे। मगर आप काम करते रहे लगातार और नहीं माने और आपके जो फेफड़े हैं, जो लंग्स हैं, वो ज़्यादा ऑक्सीजन नहीं दे पाए और शरीर ने ज़्यादा ऑक्सीजन खर्च की, तो फिर ठीक ऐसा होगा जैसे आपने कमाए सौ रुपये और खर्च कर दिए दो सौ रुपये, तो सौ रुपये का घाटा आपका हो जाएगा, आपके शरीर की ऑक्सीजन कम हो जाएगी और आप के साथ कुछ भी ऐसा हो सकता है जो आपने सोचा भी नहीं होगा, और ये सडन और अचानक दो तीन घंटे के अंदर भी हो सकता है। इसलिए अधिकतर केसों में जिनमें कोरोना हो रहा है, लोगों को ये पता नहीं है कि उनकी ऑक्सीजन कितनी है कितनी नहीं है। तो लोगों को कोरोना के बाद में या कोरोना के समय आराम करना चाहिए, बिल्कुल बॉडी को डेड कर देना चाहिए। डेड का मतलब है कि कोई हाथ पैर नहीं चलाएं, सिर्फ लैट्रिन के लिए ही उठें, डॉक्टर की एडवाइस लेते रहें। ये ठीक ऐसे है जैसे कोई कार है, अगर कार को आप बहुत तेज़ी से एक्सीलेटर देंगे तो वो बहुत तेज़ी से पेट्रोल खाएगी और बहुत तेज़ी से वो धुआं लेगी और धुआं छोड़ेगी, यानी ऑक्सीजन लेगी और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ेगी, जो उसके जितने भी जो पीछे साइलेंसर लगा होता है उसमें से धुआं तेज़ी से निकलता है। मगर अगर कार को सिर्फ आप स्टार्ट करके छोड़ देंगे तो कार बहुत हल्का सा ऑक्सीजन लेगी और बहुत हल्का सा कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ेगी और कार चलती रहेगी। ठीक ऐसे ही बीमारी के अंदर अगर आप ज़्यादा काम करेंगे, बहुत ज़्यादा काम करेंगे, तो होगा क्या कि आपकी सारी सेल्स एक्टिवेट रहेंगी, वो ज़्यादा ऑक्सीजन मांगेंगी और ऑक्सीजन की सप्लाई फेफड़े आपके लंग्स कर नहीं पाएंगे, तो उसकी कमी होने की वजह से आप दिक्कत में आ सकते हैं। बाकी आपको डॉक्टर बताएंगे, क्योंकि इस बीमारी में किसके फेफड़े या किसके लंग्स कितने डैमेज हुए हैं, कितने परसेंट डैमेज हुए हैं, इसके ऊपर डिपेंड करता है। अगर संक्रमण यानी कि इन्फेक्शन ज़्यादा हो गया और लंग्स पूरे बेकार हो गए, सत्तर अस्सी परसेंट बेकार हो गए या नब्बे परसेंट बेकार हो गए, तो फिर वो ऑक्सीजन को बहुत ज़्यादा दिक्कत देगी, आपको बाहरी सपोर्ट ऑक्सीजन की लेनी पड़ेगी। मगर अगर कम डैमेज हुए हैं तो आपका काम शांति से रह के, शांत रह के, बिना कुछ किए आराम से चल सकता है, डॉक्टर की एडवाइस के अनुसार। जब मुझे कोरोना हुआ था तो मुझे डॉक्टर ने कहा था कि आप बिल्कुल भी कोई एक्टिविटी नहीं करेंगे, क्योंकि मैं साइकिल चलाता था, एक्सरसाइज करता था, तो मैं बिल्कुल शांत हो गया और बेड पे बिल्कुल शांत पड़ा रहता था। डॉक्टर ने कहा कि आप अपना दिमाग भी सोचने में नहीं चलाएंगे, क्योंकि उन्हें पता था कि मैं सोचने का काम ज़्यादा करता हूँ। मैंने उनसे पूछा कि सोचने का काम ज़्यादा क्यों नहीं करना है, तो उन्होंने बताया कि ब्रेन हमारी पूरी ऑक्सीजन का बीस परसेंट खा जाता है, यानी ये, ये जो हमारा सर है इसमें बीस परसेंट ऑक्सीजन चली जाती है, तो उस बीस परसेंट ऑक्सीजन को बचाना है, उसको बचाने के लिए आप सोचने का काम ना करें। तो मैंने उनसे पूछा क्या करूं, तो उन्होंने कहा कि आप मोबाइल पर हल्के फुल्के गाने सुनते रहें, meditation वाले गाने, बहुत हल्के म्यूजिक में, जो ऐसी म्यूजिक में ना सुने जो आपको एक्टिवेट कर दे, ऐसे म्यूजिक सुने जो आपको सोला दे, जो आपको शांति दे, जो आपको नींद दे दे। फिर उन्होंने कहा कि आप हाथ पर मत हिलाइए, आप सिर्फ टॉयलेट के लिए उठिए और आराम से बैठ जाइए और खाना ज़्यादा मत खाइए। तो मैंने उनसे पूछा कि खाना ज़्यादा क्यों नहीं खाना है? तो उन्होंने कहा कि अगर खाना आप ज़्यादा खाएंगे तो खाना पचाने के लिए ऑक्सीजन ज़्यादा चाहिएगी, तो आपके शरीर में ऑक्सीजन कम है, इसलिए ज़्यादा ऑक्सीजन नहीं आएगी तो ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी। तो आप कम खाना खाइए और पानी वाला खाना यानी लिक्विड वाला खाना खाइए। तो मैंने उनसे पूछा कि लिक्विड वाला खाना क्यों खाना चाहिए? तो उन्होंने बताया कि लिक्विड में पानी के अंदर ऑक्सीजन होती है, जो पानी में घुली हुई होती है, वो शरीर में जाती है तो उससे और ज़्यादा ऑक्सीजन मिलती है शरीर को, तो फ़ायदा होता है। जब आप ठीक हो जाएं तो फिर खाना आप ज़्यादा खाएं, फिर कोई दिक्कत नहीं है। जब मैं वहाँ से कोरोना का ट्रीटमेंट करा के छः दिन बाद आया हॉस्पिटल से, तो डॉक्टर ने मुझसे कहा कि आप एक महीने तक बिल्कुल भी नहीं हिलेंगे, आप बेड पर ही रहेंगे, वहीं खाना खाएंगे, सिर्फ दवाई खाएंगे, खाना खाएंगे और कुछ नहीं करेंगे, गाने सुनेंगे, लिखाई पढ़ाई का भी काम नहीं करेंगे। तो मैं एक महीने तक बेड से नहीं हिला। एक महीने के बाद मैंने डॉक्टर से फिर कहा, डॉक्टर ने कहा कि अब आप हल्का फुल्का धूप में वॉक करने जा सकते हैं, धूप तक बैठ सकते हैं। फिर मैं धूप तक जाने लगा। डॉक्टर ने मुझे लगभग पाँच महीने बाद ये अलाउ किया कि मैं थोड़ी सी साइकिल चला सकता हूँ, हार्ड एक्सरसाइज के लिए बिल्कुल मना कर दिया। यानी कि मेरे जो लंग्स हैं वो फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा डैमेज हो गए थे, इसलिए मेरी जो ऑक्सीजन है वो आधी ऑक्सीजन ही शरीर में आ रही थी। अगर मैं ज़्यादा खाना खाता या ज़्यादा एक्सरसाइज करता या घूमता फिरता या ज़्यादा एक्सरसाइज करता तो मेरे शरीर में कोरोना के ठीक होने के बाद भी ऑक्सीजन की कमी हो जाती। ये ठीक ऐसे है जैसे लेह लद्दाख में जो जाते हैं, क्योंकि मैं लेह लद्दाख दो तीन बार गया हूँ, तो लेह लद्दाख में जब हम जाते हैं तो वहाँ बीस परसेंट ऑक्सीजन कम होती है एयर में। तो वहाँ जब हम एक बार गए परिवार के साथ में, तो मेरी वाइफ को वहाँ ऑक्सीजन लगी, मेरा बेटा बाज़ार के अंदर कोलैप्स हो गया, गिर गया, उसको लेके आए तो वो ठीक हो गया। और मैं भी जब रेस्टोरेंट से उठा तो मुझे भी हल्का सा चक्कर वहाँ आया। तो वहाँ चौबीस घंटे उस क्लाइमेट में रहने के बाद में फिर हमारी बॉडी कम ऑक्सीजन की हैबिचुअल हो जाती है। या एक डायमॉक्स करके गोली आती है, उसको खा लेते हैं तो अभी बॉडी में कम ऑक्सीजन से काम चल जाता है। ये जहाँ कम ऑक्सीजन होती है वहाँ की ये दिक्कत होती है। ठीक वही दिक्कत कोरोना में भी हो रही है। अंतर सिर्फ इतना है कि वहाँ हवा में ऑक्सीजन नहीं है, यहाँ हवा में ऑक्सीजन है, मगर आपके जो पंप हैं, आपके जो फेफड़े हैं, वो खींच नहीं पा रहे हैं, वो कमज़ोर हो गए हैं। वायरस ने उनको जकड़ लिया है, उनको इन्फेक्टेड कर दिया है। इसलिए कोरोना में बाद तक भी आपको बहुत ध्यान रखना है, क्योंकि आप ऐसा नहीं ना सोचें कि मेरा तो बुखार ठीक हो गया और अब मैं कुछ भी कर सकता हूँ। जब तक आपको डॉक्टर एडवाइज ना करे, आप बिल्कुल कूल रहें, शांत रहें। अगर आपको कोरोना है, बुखार है तो घबराएं नहीं, मगर आप बिल्कुल आराम करें और रेस्ट करें। उतारना, चढ़ना, सीढ़ी चढ़ना या कहीं भागना, दौड़ना या काम करना, इससे बचें। कोशिश करें कि अपना खाना पीना सब अपने पास रखें और सिर्फ लैट्रिन के लिए ही आए जाए। बाकी आप डॉक्टर से सलाह ले सकते हैं। ये डिपेंड करता है कि आपके फेफड़े कितने ठीक हैं, कितने ख़राब हैं। थोड़े बहुत अगर संक्रमित हुए हैं तो कोई दिक्कत नहीं होती, जल्दी ठीक हो जाता है, मगर अगर ज़्यादा हो जाए तो बड़ी दिक्कत होती है, क्योंकि कोरोना फेफड़ों में या वाइटल ऑर्गन्स में मरने के बाद में जब मरता है तो चिपचिपा पदार्थ बन के रह जाता है। जैसे गोंद जैसा पदार्थ है, वो चिपचिपा पदार्थ चारों तरफ छोड़ देता है, रह जाता है, जिससे कि सेल्स अच्छी तरह काम नहीं करती और उनको साफ सफाई करने में पूरे शरीर का एक सफाई का मैकेनिज्म होता है, उसको क्लीन करने में छः महीने भी लगते हैं, पाँच महीने भी लगते हैं, चार महीने भी लगते हैं, साल भर भी लगता है, क्योंकि लगभग दो साल में पूरा शरीर साफ होने की प्रक्रिया अपने आप करता है। ये सारी जानकारी मैंने डॉक्टर से ली है, डॉक्टर से मैंने बात की है, डॉक्टर के सवाल जवाब हैं। मैं नहीं कह सकता क्योंकि मैं डॉक्टर नहीं हूँ कि ये ऑथेंटिक है, मगर मैंने इसको खुद देखा है, झेला है, फील किया है, महसूस किया है, मेरे साथ हुआ है, इसलिए मैं कह सकता हूँ कि ये जानकारी सच्ची है, बिल्कुल अच्छी है, ट्रू है। बाकी आप अपने डॉक्टर से बात करें। धन्यवाद।
TeamTwentTwo पर सभी वीडियो बुक कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने पोर्टल पर, अपने यूट्यूब पर, अपने फेसबुक पर या किसी भी जो भी ऐप है उस पर आप यहाँ से डाउनलोड कर कर TeamTwentTwo से या फेसबुक से या मेरे पेज से कहीं से भी कोई भी वीडियो ले सकते हैं, उसको डाउनलोड कर सकते हैं, उसमें अपने नाम का कुछ भी ऐड कर सकते हैं या अपनी कमेंट्री कर सकते हैं। उस वीडियो का कोई भी पार्ट आप ले सकते हैं, उसका प्रिंट मटेरियल भी बना सकते हैं, उसको किसी भी भाषा में आप बदल सकते हैं, उसका ऑडियो चेंज कर सकते हैं, उसका वीडियो ले सकते हैं। आप जैसे भी चाहें TeamTwentTwo की किसी भी वीडियो का या सारी वीडियो का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये हमेशा कॉपीराइट फ्री थी और हमेशा कॉपीराइट फ्री रहेंगी। हमारा सिर्फ इतना काम होता है कि महापुरुषों की जो बातें हैं उन बातों को हम सरल भाषा में, आम भाषा में आप तक पहुंचा देते हैं। अब आगे आपका काम है कि आप अपनी भाषा में बदल के या ऐसा का ऐसा शेयर करके या इसको आगे भेजकर या इसका लिंक भेजकर या इसमें से कोई भाषा बदलकर या इसको प्रिंट कर कर या इसको लोड कर कर या डाउनलोड कर कर या इसको टीवी में बच्चों को दिखाकर या किसी को गिफ्ट कर कर, जैसे भी चाहें वैसे इसको आगे पहुंचाएं। धम्म की सेवा सबसे बड़ी सेवा है, क्योंकि धम्म दान, धम्म को देना सभी देने में, यानी जितना भी हम किसी को देते हैं, दान देते हैं, उनमें सबसे बड़ा माना जाता है। अगर आपको लगता है किसी वीडियो में कोई परेशानी है तो आप हमें लिख के भेज दीजिए, हम दूसरा वीडियो बनाकर आपको भेज देंगे। आप धम्म की सेवा में सहायक बने, धम्म आपको खूब लाभ लाभ देगा, धम्म आपको लाभ देगा, आप धम्म को लाभ देंगे, ये दोनों इंटरचेंज है, यही धम्म की प्राकृतिक नियम है। धन्यवाद।
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.